Hello everyone, welcome to study with Gyan Prakash. दोस्तों, आज के वीडियो में शुरू करते हैं 10 अप्रैल 2021 के Daily Current Affairs. और वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप दिसंबर 2020 से लेकर मार्च 2021 तक के जितने भी करंट अफेयर पढ़ाए गए हैं उसकी ई बुक यानी कि पीडीएफ अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। वहाँ पर आपको ये पीडीएफ कैसे मिलेगी। ये एक कंप्लीट ई बुक है और इसमें आपको सभी प्रश्न मिल जाएंगे पूरी व्याख्या के साथ, और बहुत ही सरल भाषा में ये जो पीडीएफ है वो आपको अवेलेबल करवाई गई है और आसानी से आप पूरा रिवीजन कर पाएंगे। परीक्षाओं के लिए इसमें से बहुत सारे प्रश्न आपको मिलेंगे। तो सबसे पहले रिवीजन करते हैं 9 अप्रैल के प्रश्नों का। हाल ही में किस मंत्रालय ने एकीकृत स्वास्थ्य सूचना मंत्र यानी कि I H I P, एकीकृत स्वास्थ्य सूचना मंच, इंटीग्रेटेड हेल्थ इंफॉर्मेशन प्लेटफॉर्म को शुरू किया है? तो ये प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा। तो सही ऑप्शन इसका जो है स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय है। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य दिवस यानी कि वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया गया 7 अप्रैल को। और याद रखना इसकी थीम काफ़ी इंपॉर्टेंट है। थीम है building a fairer healthier world. ठीक है, तो थीम कई बार परीक्षाओं में पूछी जाती है। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने ऐसे कानून बनाए हैं जिसके तहत अब वो 2036 तक जो है चुनाव लड़ सकेंगे और अगर वो चुनाव जीतते हैं तो वो जो है राष्ट्रपति रह भी सकते हैं। फिलहाल आपको ये बता दें कि जो रूस का संविधान है उसमें अनुच्छेद 81 के मुताबिक कोई भी व्यक्ति दो बार से अधिक राष्ट्रपति का चुनाव नहीं लड़ सकता है। तो दो कार्यकाल के बाद, अच्छा एक बात और भी, भारत में जो राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है वो 5 वर्ष का होता है, अमेरिका में 4 वर्ष का, लेकिन रूस में यह 6 वर्ष का होता है। हाल ही में किचन गार्डनिंग के लिए एक किसान हैं जिनका नाम है श्रीकृष्ण सुमन। तो श्रीकृष्ण सुमन ने सदाबहार नामक आम की एक बौनी नस्ल बनाई है। और श्रीकृष्ण सुमन जो हैं ये राजस्थान के निवासी हैं, याद रखना राजस्थान के कोटा से इनका संबंध है। और हाल ही में शिक्षा राज्य मंत्री संजय धोत्रे ने 6 अप्रैल को ई नाइन कंट्रीज़ के शिक्षा मंत्रियों के साथ बैठक में हिस्सा लिया है। जो ई नाइन कंट्रीज हैं इनको जो है एक साथ लाया गया था यूनेस्को की सलाह पर। यहाँ पर ई का मतलब एजुकेशन से है, nine is stand for nine countries, जिसमें हमारा प्यारा भारत भी है और पाकिस्तान भी। तो कुल मिला के अगर देखा जाए तो इसमें मैक्सिको वगैरह देश भी हैं, कुल 9 देश इसमें शामिल हैं।
हाल ही में विश्व बैंक ने किस भारतीय राज्य में स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार के लिए 3.2 करोड़ डॉलर की एक परियोजना को मंजूरी दी है? तो इसका सही जवाब है मिजोरम। और हाल ही में विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस यानी कि international day of sport for development and peace ये मनाया गया था 6 अप्रैल को। किस देश की महिला क्रिकेट टीम ने सबसे अधिक वनडे क्रिकेट जीतकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो ये टीम है कहाँ की? ऑस्ट्रेलिया की। फोर्ब्स की अरबपतियों की सूची में लगातार चार वर्षों से टॉप पर हैं जेफ बेजोस और मुकेश अंबानी को जो स्थान मिला है वो दसवां मिला है। तो बस ये दो आपको पता होना चाहिए। बीसीसीआई भ्रष्टाचार निरोधक इकाई का जो प्रमुख है वो बनाया गया है शब्बीर हुसैन जी को। और भारत के अड़तालीसवें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे एन वी रमन। हाल ही में अंबोली को जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया है। अंबोली ये स्थित है महाराष्ट्र में। इन प्रश्नों को अगर आप डिटेल में समझना चाहते हैं तो आप 9 अप्रैल का जो करंट अफेयर का वीडियो है उसको एक बार जरूर देख लीजिएगा। तो अब बारी है आज के प्रश्नों की। हाल ही में ब्रिटेन ने 30 वर्ष से कम उम्र के लोगों को एस्ट्राजेनेका कोरोना वैक्सीन के, यानी कि एस्ट्राजेनेका का जो कोरोना वैक्सीन है उसको न लगाने की घोषणा की है। मतलब उसको जो है वैक्सीन पर रोक लगा दी गई है जिनकी उम्र 30 वर्ष से कम है। एस्ट्राजेनेका वैक्सीन का जो विकास हुआ था, तो ये जो बनाई गई थी वैक्सीन एस्ट्राजेनेका के द्वारा, उसमें ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय का भी योगदान रहा था। तो ये याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ तो हाल ही में यूरोपीय औषधि एजेंसी यानी कि E M A, European medical agency ने एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन और लाभार्थियों के मस्तिष्क में खून के थक्के जमने की समस्या के बीच सीधा संबंध होने की आशंका जताई है। हालांकि ई एम ए ने कहा है कि टीके के खतरे उसके फायदों के आगे कहीं नहीं ठहरते। Germany, Netherland, France, Canada, Italy सहित तमाम देश एस्ट्राजेनेका के टीकों से क्लॉटिंग के खतरे को देखते हुए 55 से 60 साल के कम उम्र के लोगों को इस टीके के लगवाने पर प्रतिबंध भी लगा चुके हैं। अब यहाँ पर अगर देखा जाए तो दुनिया के कुल 111 देशों में इस टीके का प्रयोग हो रहा है। देश 111 देशों के टीकाकरण अभियान में एस्ट्राजेनेका का इस्तेमाल हो रहा है। और यूरोपीय एजेंसियों का कहना है कि एस्ट्राजेनेका से 55 साल से कम उम्र के लाभार्थियों में क्लाटिंग की शिकायत ज़्यादा है। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये जो एस्ट्राजेनेका की कोरोना वैक्सीन है ये काफ़ी सस्ती है। भारत सरकार को दो सौ रुपये प्रति खुराक में मिली है। इसका भंडारण बहुत ही आसान है और इसे जो दो से आठ डिग्री पर सहेजा जा सकता है। परीक्षण में यह साठ से सत्तर फीसदी तक जो है कारगर है।
तो यहाँ पर जो चिंता का सबब है वो ये है कि 3.4 करोड़ से अधिक वयस्कों को एस्ट्रोजेनिका का टीका लगा है यूरोप में, जिसमें 169 मामले आए हैं। तो मतलब अगर देखा जाए तो ये 0.0001% से भी बहुत ही कम है, लेकिन फिर भी कुछ लोगों को ये समस्या हो रही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को लेते हैं। हाल ही में अंतरिक्ष वैज्ञानिकों ने ग्रेविटेशनल लेंसिंग टेक्निक की सहायता से करीब एक अरब प्रकाश वर्ष, अब दूरी को आप ऐसे गणना करो कि अगर प्रकाश की गति से, प्रकाश गति होती है तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड, अगर इतनी रफ्तार से कोई वाहन चले तो वहाँ से लेकर धरती तक आने में उसे एक अरब साल लगेंगे। तो अंतरिक्ष वैज्ञानिकों ने ग्रेविटेशनल लेंसिंग टेक्निक, ये टेक्निक याद रखना, ग्रेविटेशनल लेंसिंग टेक्निक की सहायता से एक खोज की है कि करीब एक अरब प्रकाश वर्ष से अधिक दूरी पर पंद्रह नए आकाशीय पिंडों की खोज की गई है। इस खोज में भारत के साथ कौन से दो देशों के वैज्ञानिक शामिल हैं? तो सही जवाब भारत के साथ इसमें बेल्जियम और अमेरिका के वैज्ञानिकों का योगदान है। तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल यहाँ पर सही है। नए पिंडों से ब्रह्मांड के कई राज खुलने की उम्मीद वैज्ञानिकों ने जताई है और इन पिंडों की खोज में एरीज नैनीताल, एरीज का मतलब होता है आर्यभट्ट प्रेषण विज्ञान और शोध संस्थान। तो यहाँ पर याद रखना कि ये जो खोज हुई है पंद्रह नए पिंडों की, जो कि धरती से एक अरब प्रकाश वर्ष दूरी पर हैं, मतलब दूरी तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पर एक भारतीय नाम हमेशा चर्चा में रहेगा, प्रियंका जालान का। ठीक है, तो ये जो है एरीज की रिसर्च स्कॉलर हैं प्रियंका जालान, जिन्होंने बेल्जियम के प्रसिद्ध खगोल वैज्ञानिक जीन सुरदेज के साथ मिलकर डेटा एनालिसिस पर काम किया है। इस खोज को 7 अप्रैल को एरीज नैनीताल के साथ ही बेल्जियम की लीज विश्वविद्यालय और अमेरिका के खगोल वैज्ञानिकों ने एक साथ दुनिया के सामने रखा है। तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण खोज है और मुझे लगता है कि ये खोज इतनी महत्वपूर्ण है कि लगभग जब भी कोई पेपर सेटर होगा तो जब अगर पेपर सेट करेगा तो विज्ञान के प्रश्नों में इस प्रश्न को जगह दे सकता है। हाल ही में गोवर्धन तहसील मथुरा के महमदपुर गांव का नाम बदलकर परासौली करने की अधिसूचना जारी कर दी गई है। परासौली को किसकी तप स्थली के लिए जाना जाता है? परासौली को तो परासौली जो है ये सूरदास की तपस्थली के रूप में जाना जाता है और यहाँ के जो निवासी हैं वो ये बताते हैं कि ये जो परासौली नामक गांव है यहाँ पर राधा और कृष्ण की जो प्रेम लीलाएं थी उसका ये साक्षी है और इस गांव का जो नाम है वो ऋषि पराशर के नाम पर पड़ा है, परसौली। ठीक है, हाल ही में राज्यपाल के द्वारा इसकी सूचना जारी जारी की गई है कि मोहम्मदपुर का नाम बदलकर अब परासौली कर दिया जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश में वाराणसी से कहाँ तक जल विमान सेवा शुरू की जाएगी, यानी कि पानी के रास्ते एक जो है जल विमान सेवा शुरू होगी। तो ये जो है वाराणसी से चलेगी कहाँ तक? सोनभद्र तक। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है। तो आपको बता दें कि रिहंद जलाशय या ओबरा डैम में वाटर एरोड्रम बनाने के लिए सर्वे कराकर प्रस्ताव जो है शासन को शीघ्र भेजा जाएगा। इतना याद रखना कि वाराणसी से सोनभद्र तक अब जल मार्ग के द्वारा भी यात्रा की जा सकेगी। आगे बढ़ते हैं, बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी ने बॉम्बे नेचुरल, इसको जो है Bombay natural history society BNHS के नाम से भी जानते हैं, हाल ही में एक राज्य में एक दुर्लभ प्रजाति के पक्षी रोज फिंच का पता लगाया है। तो ये जो पता लगाया गया है ये अरुणाचल प्रदेश में लगाया गया है। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल यहाँ पर सही है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अनुसंधान दल से जुड़े डॉक्टर गिरीश जठार ने बताया है कि भारत में पक्षियों की सूची में एक नया पक्षी जुड़ गया है। बीएनएचएस टीम जंगलों में खोज कर रही थी। 8 फरवरी को जो तस्वीरें खींची गई थी उसमें ये जो पक्षी था वो पहचान में आया है और इसे जो है रोज फिंच कैटेगरी के अंतर्गत रखा गया है। रोज फिंच में और भी पक्षी आते हैं, लेकिन यह एक दुर्लभ प्रजाति का पक्षी माना जा रहा है। आगे बढ़ते हैं, किस संगठन ने विश्व आर्थिक outlook report managing divergent recoveries 2021 को जारी किया है? तो रिपोर्ट का नाम है मैनेजिंग डाइवर्जेंट रिकवरीज 2021 और इसे अभी हाल ही में जारी किया गया है आईएमएफ के द्वारा, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा। इसका जो हेडक्वार्टर मिलेगा आपको वो कहाँ पर मिलेगा? वाशिंगटन डीसी में। स्थापना इसकी कब हुई थी? 27 दिसंबर 1945। कुल 190 देश आईएमएफ के सदस्य देश हैं और अध्यक्ष वर्तमान में है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। तो रिपोर्ट के मुताबिक कोविड वैक्सीन के क्षेत्र में यूके और यूएसए जो हैं वो काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन एशिया का जो क्षेत्र है वो काफ़ी पीछे है। पर्यटन उद्योग को काफ़ी नुकसान पहुंचा है कोविड नाइन्टीन मतलब कोरोना काल में। होटल और रेस्तरां भी काफ़ी जो पिछड़ गए हैं, लेकिन ये माना जा रहा है कि भारत, चीन और अमेरिका का जो होटल और पर्यटन उद्योग है वो तेज़ी से रिकवर करेगा। चालू वित्त वर्ष 2021-22 में भारत की जो जीडीपी होगी उसका अनुमान लगाया गया है 12.5%। हालांकि जनवरी में यह आंकड़ा 11.5 का था, तो 1% यहाँ पर वृद्धि दर्शाई गई है। मौद्रिक नीति की हालिया बैठक में रिजर्व बैंक ने रेपो रेट को कितने प्रतिशत पर बरकरार रखा है? तो देखो दो प्रकार के, एक तो होता है आपका रेपो रेट, रेपो रेट और एक होता है रिवर्स रेपो रेट। ठीक है, तो रेपो रेट क्या होता है? देखो जैसे मान लेते हैं कि कोई बैंक है, उसके पास पैसे की कमी है, ठीक है, एक बैंक है, उसके पास पैसे की कमी है, वो आरबीआई के पास जाता है, तो आरबीआई जो है उसको जो पैसा देता है उस पर वो टैक्स लेता है, मतलब ब्याज लेता है। तो इसे कहते हैं क्या? इसे कहते हैं रे, रेपो रेट। अब मान लेते हैं कि इस बैंक के पास पैसा ज़रूरत से ज़्यादा है, तो ये रिजर्व बैंक में अपना पैसा जो है रखता है, तो इस पर रिजर्व बैंक जो है वो बैंक को ब्याज देता है, तो इसे कहते हैं ट्रिपल आर यानी कि रिवर्स रेपो रेट। तो यहाँ पर जो रेपो रेट है वो थ्री पॉइंट नहीं, जो रेपो रेट है वो फोर परसेंट रखा गया है, रिवर्स रेपो रेट को three point three five percent पर रखा गया है, ठीक है। यानी कि अगर कोई बैंक रिजर्व बैंक से जाकर उधार लेगा तो उसे ब्याज देना पड़ेगा चार परसेंट। अगर कोई बैंक अपना पैसा रिजर्व बैंक में जमा करता है तो रिजर्व बैंक उसे ब्याज देगा three point three five percent के हिसाब से। तो ये है रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट की ताज़ा रिपोर्ट, ठीक है। और अच्छा, ये जो मौद्रिक नीति होता है ये क्या होता है? तो देखो, जैसा कि आप जानते हो कि जो मनी है उसको कंट्रोल कौन करता है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है। तो मौद्रिक नीति के द्वारा मार्केट में जो मनी पॉलिसीज़ हैं उसको कंट्रोल किया जाता है, और इसको जो है कंट्रोल करने का सबसे बेटर तरीका यही होता है कि रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देवी शंकर अवस्थी स्मृति सम्मान 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो यहाँ पर जो ऑप्शन है सही जवाब इसका होगा आशुतोष भारद्वाज। देवी शंकर अवस्थी स्मृति सम्मान 2020, तो इनका जो जन्म हुआ था वो 5 अप्रैल को हुआ था, तो इसलिए प्रतिवर्ष 5 अप्रैल को ही ये जो पुरस्कार है वो प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है। देवी शंकर अवस्थी स्मृति सम्मान ये जो पुरस्कार है ये हिंदी आलोचना के विकास में उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया जाता है। और 2020 का जो पुरस्कार है वो दिया गया है आशुतोष भारद्वाज को उनकी किताब पितृवध के लिए, ठीक है, पितृवध। और किस देश ने सत्रहवीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक की मेजबानी की है? तो बिम्स्टेक का जो मंत्री स्तरीय बैठक अभी हाल ही में हुआ था, क्रम में सत्रहवां था, मेजबान देश था इसका ऑप्शन बी श्रीलंका। हालांकि ये जो बैठक थी इसको जो होस्ट किया गया था श्रीलंका के द्वारा, और इसमें बहुत सारे देशों ने पार्टिसिपेट भी किया था, भारत ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया है। और जैसा कि एक प्रचलन हुआ है कि कोरोना काल में ऐसी जो मीटिंग्स हो रही हैं, बैठकें हो रही हैं, वो वर्चुअल हो रही हैं, तो ये बैठक भी वर्चुअल ही हुई थी। बात करते हैं बिम्स्टेक के बारे में, तो इसका पूरा नाम होगा Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, ठीक है। तो मतलब बिम्स्टेक का मतलब होता है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. यह एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, क्षेत्रीय संगठन है, और इसके सात सदस्यों में से पांच सदस्य बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल और श्रीलंका, ये दक्षिण एशिया से हैं। म्यांमार और थाईलैंड जो हैं ये दक्षिण पूर्व एशिया से हैं। 1997 में इसकी शुरुआत केवल छह क्षेत्रों को शामिल करते हुए हुई थी। बाद में वर्ष 2008 में शेष नौ क्षेत्रों तक इसको विस्तारित किया गया। इसका सचिवालय कहाँ पर है? तो इसका सचिवालय है ढाका में। और अभी हाल ही में भारत के विदेश मंत्री ने बिम्स्टेक की सत्रहवीं मंत्री स्तर जो मंत्री स्तरीय बैठक हुई है उसमें हिस्सा लिया है और ये जो बैठक थी ये वर्चुअली ऑर्गेनाइज की गई थी। तो बैठक में भारत द्वारा आतंकवाद, ट्रांसनेशनल क्राइम, परिवहन एवं संचार, पर्यटन और पर्यावरण तथा आपदा प्रबंधन आदि विभिन्न क्षेत्रों में जो प्रगति हुई है उसको रेखांकित किया गया है। ठीक है, भारतीय रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर का नाम बताइए जिन्होंने अपना कार्यकाल पूरा कर 2 अप्रैल को रिटायरमेंट लिया है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं दोस्तों, रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। और वर्तमान में देखा जाए तो इसमें एक गवर्नर होते हैं, शक्तिकांत दास जी हैं। इसके अलावा चार जो है इसके उप गवर्नर होते हैं, डिप्टी गवर्नर। तो इनमें से यही चारों लोग हैं, महेश कुमार जैन, बीपी कानूनगो, माइकल पात्रा और राजेश्वर राव। इसमें बीपी कानूनगो अभी हाल ही में यानी कि 2 अप्रैल को रिटायर हो गए हैं, लेकिन ये माना जा रहा है कि ये दोबारा से वापस लौटेंगे, इनको जो है एक्सटेंशन मिल सकता है। तो कानूनगो 1982 में रिजर्व बैंक से जुड़े थे। वो चार साल तक केंद्रीय बैंक के डिप्टी गवर्नर रहे। रिजर्व बैंक के मुद्रा प्रबंधक, बाहरी निवेश परिचालन, भुगतान एवं समाधान प्रणाली आज के प्रमुख रहे। सरकार ने उन्हें मार्च 2017 में डिप्टी गवर्नर नियुक्त किया था और उस समय उर्जित पटेल रिजर्व बैंक के गवर्नर थे। क्विज नंबर नाइन में मैंने आपसे सवाल किया था कि किस वर्ष में कोलकाता के पास हुगली नदी पर रिसड़ा में पहली जूट मिल स्थापित की गई थी और सही जवाब इसका ऑप्शन बी है। यहाँ पर आज मैं जो नाम फीचर कर रहा हूँ वो नाम यहाँ पर सूरज सूरज प्रजापति सूरज प्रजापति जी का है। इन्होंने बहुत ही अच्छा लिखा है। यहाँ पर इन्होंने बताया कि 1855 ईस्वी में लॉर्ड कैनिंग के समय स्कॉटलैंड के एक व्यापारी द्वारा ऑकलैंड, जो नाम था उनका ऑकलैंड द्वारा कोलकाता में हुगली नदी पर रिसड़ा में पहली जूट मिल स्थापित की गई थी। तो जो भी आंसर आप लोग लिखते हैं फ्रेंड्स, वो सारे आंसर्स बहुत सारे लोगों के दिमाग में ड्रिल होते हैं। कोशिश करिए कि आप भी एक अच्छी आंसर राइटिंग कर सकें। और करंट अफेयर का वीडियो आप लोग रोज़ सुबह देखा करें, सुबह पाँच बजे ये वीडियो अपलोड कर दिया जाता है। तो जब भी आप अपने वर्क में आते हैं, डेली रूटीन में आते हैं, उसके पहले पहले कोशिश करें कि करंट अफेयर आप तक पहुंच जाए, मतलब आप उसको पूरा देख लें। ठीक है, तो अब बारी है क्विज नंबर टेन की। बताइए कि द्रव चालित मशीनें जो होती हैं वो किस सिद्धांत पर कार्य करती हैं? न्यूटन के सिद्धांत पर, जूल के सिद्धांत पर, प्लवन के सिद्धांत पर या फिर पास्कल के सिद्धांत पर। तो इसका आंसर आप लोग जरूर लिखिएगा। और अगर टेलीग्राम चैनल से अगर आप लोगों ने अभी तक खुद को कनेक्ट नहीं किया है तो कनेक्ट कर लीजिए। Study with Gyan Prakash लिखकर सर्च करेंगे तो चैनल आपको मिल जाएगा। और इस लेक्चर की पीडीएफ अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप study with Gyan Prakash dot com पर आ सकते हैं। Have a great day. जय हिंद।